ओ भाई साहब, दोस्तों आप लोग समझ लो कि RIP Pathaan, RIP Tiger three, RIP Jawan, even दोस्तों यहाँ पे बड़ा स्टेटमेंट, डंकी भी जितना कमाएगी ये मूवी उन सबको पेल जाएगी। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका भाई साहब, स्वागत है आपका शाहरुख खान की एक और नई मूवी के दोस्तों आप लोग इसको अनाउंसमेंट समझ लो उसके एपिसोड में। न केवल शाहरुख खान बल्कि गाइज यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि एक जो सपना है दोनों ही फैंस क्लब का वो पूरा हो जाएगा। यानी कि देखो भाई, जब जवान मूवी दोस्तों आई थी तो कह सकते हैं कि गाइज एक रूमर्स फैला हुआ था कि जवान के अंदर थलपति विजय का कैमियो होगा, लेकिन नहीं मिला दोस्तों कैमियो। आ, तो गाइज यहाँ पे फैंस नाराज़ हुए या फिर नाखुश हुए, लेकिन गाइज यहाँ पे कह सकते हैं कि एटली ने दोनों के ही फैंस को खुश कर दिया है और शाहरुख खान के फैंस को तो ज़्यादा ही, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों अब जो खबर आई है वो उनकी चिंता को दूर कर रहा है कि भाई डंकी के बाद क्या। तो गाइस करेंगे बात, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. जैसे कि गाइज आप लोगों को पता ही होगा कि ये जो साल है, ये साल नहीं, ये शाहरुख खान का दोस्तों साल निकला, क्या पठान क्या जवान। और तो गाइज़ यहाँ पे अभी तो डंकी के भी डंके गाइज़ बज रहे हैं। मतलब गाइज़ यहाँ पे कह सकते हैं कि जो ट्रेड पंडित है वो कह रहे हैं कि डंकी क्लैश के बावजूद भी काफ़ी अच्छे कलेक्शन दोस्तों कर सकती है, लंबे रेस का घोड़ा होगा। इवन दोस्तों शायद बॉलीवुड को पहली इस साल की दोस्तों 1500 करोड़ ही मूवी भी मिल जाए। आ, आपने देखा कि पठान ने साढ़े मतलब एक हज़ार पचास करोड़ की कमाई की और फिर दोस्तों जवान ऑलमोस्ट 1200 करोड़ होने वाला है और कहीं ना कहीं दोस्तों अब 1500 करोड़, ऐसा गाइस बड़े ट्रेड पंडित कह रहे हैं। यहाँ पे क्लैश हो रहा है उसके बावजूद भी। तो गाइज़ आप लोगों को ये टेंशन होगी कि ठीक है यार डंकी हम लोग सेलिब्रेट कर देंगे इस साल, शाहरुख खान एक और थाउजेंड करोड़ क्लब मार के फेंकेंगे, लेकिन फिर आगे क्या, आगे क्या होगा? हमें पता है कि टाइगर वर्सेस पठान भी आएगी, लेकिन 2025 की वो कहानी है, 24 में क्या? या फिर दोस्तों यहाँ पे आ, एक कोई ऐसी मूवी जो गाइस पोटेंशियल रखे, जो गाइस पोटेंशियल रखे जवान के आ, सिंगल डे के रिकॉर्ड को तोड़ने का। तो गाइज यहाँ पे इसका जवाब मिल चुका है और वो भी किसने दिया है? नन अदर देन दोस्तों यहाँ पे अतली कुमार, अतली बोल दो या एटली कुमार। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इन्होंने एक तमिल रिपोर्टर को, यूट्यूबर को एक इंटरव्यू में ये बात कही कि आ, मतलब गाइज उनका ये जो स्टेटमेंट है ये वायरल हो रहा है बहुत तेज़ी से, मे बी मेरे ख्याल दोपहर से ही दोस्तों वायरल हो रहा है। हालांकि पता नहीं काफ़ी लोगों ने गाइज इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाया। तो कहने की बात गाइज ये है कि उन्होंने उस इंटरव्यू में ये बात कही कि यहाँ पे ओके की रिपोर्ट मिल गई है। जी हाँ गाइस, यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि आ, ग्रीन सिग्नल मिल सिग्नल मिल चुका है यहाँ पे दोनों ही स्टार की तरफ से, थलपति विजय और शाहरुख खान दोनों ने ही दोस्तों यहाँ पे कह सकते हैं कि हामी भर दी है। जी हाँ गाइस, आप लोग बिल्कुल सही समझ रहे हो, यहाँ पे थलपति विजय और शाहरुख खान एक ही मूवी में देखने को मिलेंगे। देखो भाई, इससे बड़ा गाइज कोई चीज़ मुझे नहीं लगता गाइज हो सकती है। देखो भाई, सिर्फ और सिर्फ आहट भर से ही कि जवान में हो सकते हैं भाई साहब यहाँ पे थलपति विजय। आप लोगों ने तमिल के कलेक्शन देखे, साउथ में कलेक्शन देखे, तो गाइज अगर प्रॉपर यहाँ पे रोल होगा, ऐसा नहीं है कि कैमियो में आएंगे, यहाँ पे दोनों का गाइज कह सकते हैं कि लीड रोल में काम होगा, दोनों ही लीड रोल में दोस्तों देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं ये सिर्फ जो गाइज एक बातें हैं यही गूज़बम्प दे रहे हैं कि शाहरुख खान के साथ थलपति विजय विथ मतलब एक फ्रेम में दोनों ही गाइज सुपरस्टार देखने को मिलेंगे, तो बॉक्स ऑफिस में किस तरीके से गाइज बारिश होगी। देखो भाई साहब, सिंगल डे इंडिया के अंदर शाहरुख खान ने दोस्तों आप लोग कह सकते हो कि 100 करोड़ नहीं दिया है नेट कलेक्शन। हालांकि वर्ल्ड वाइड तो भाई कितने ही बार गाइस शाहरुख खान ने दे दिया है। तो गाइज यहाँ पे लगता है कि 100 करोड़ जो नेट का ख्वाब है वो भी दोस्तों फैंस का पूरा होने वाला है। और गाइज यहाँ पे आ, मैं तो मुझे लग रहा है कि कम ही बोल रहा हूँ, मैं भी शायद 200 करोड़ वर्ल्ड वाइड भी दोस्तों ये कर सकती है। कौन सी मूवी? विजय थलपति और शाहरुख खान की मूवी, जिसको डायरेक्ट करेंगे कौन? अतली कुमार। जी गाइस, ये आप लोग ऑलमोस्ट कंफर्म समझो कि इसके बाद शाहरुख खान की मूवी यही होती हुई दिखाई देगी, एक प्रॉपर मूवी। और कहीं ना कहीं एटली दोस्तों अभी फ्री हैं और उनकी दोस्तों जो नेक्स्ट मूवी आप लोग बीच में सुन रहे थे कि थलपति विजय के साथ होगी, उसमें गाइस शाहरुख खान भी होने वाले हैं और दोनों का कह सकते हैं कि दोस्तों मतलब बराबर का रोल होगा। बाकी गाइस पूछा गया कि क्या स्क्रिप्ट रेडी है, तो गाइस उन्होंने कहा कि मैं ऐसा जल्दबाजी नहीं करूँगा, मतलब गाइस यहाँ पे एक ज़बरदस्त स्टोरी मैं सोच रहा हूँ जो सोशल मैसेज भी देती हो, एंटरटेनमेंट भी उसमें हो और दोनों ही स्टार को मैं एक ज़बरदस्त वे में प्रस्तुत करूं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भाई साहब यहाँ पे जवान से पहले अतली कुमार थलपति विजय के साथ तीन ब्लॉकबस्टर मूवी दे, दे चुके हैं, थल थेरी, बिगिल मार्शल, और तीनों ही मूवी दोस्तों ज़बरदस्त ब्लॉकबस्टर रही हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे उनका जो सपना था कि अपने फेवरेट स्टार के साथ मूवी बनाऊं बॉलीवुड के शाहरुख खान, उन्होंने गाइस जवान बनाया और तो वो थलपति विजय के साथ तो बनाते ही हैं। ऐसे में गाइज यहाँ पे अभी इन दोनों के साथ ही गाइज वो जब आएंगे तो एक चैलेंजिंग काम होगा कि दोनों को किस वे में दोस्तों प्रस्तुत करें। तो यहाँ पे वो एक ज़बरदस्त स्टोरी गाइज मतलब तलाश रहे हैं। मे भी देखो वो स्टोरी खुद लिखते हैं गाइज, तो वो एक ज़बरदस्त स्टोरी लिखेंगे। हो सकता है मे बी दोस्तों कुछ महीनों के अंदर ही इस मूवी का अनाउंसमेंट भी हो जाए। हालांकि देखो भाई ये बात मैं आ, नहीं कह सकता कि मूवी कब आएगी, मतलब 24, 25, 26, लेकिन इतना ज़रूर है कि आएगी, ये दोनों आएंगे।
मेरे करण अर्जुन आएंगे, मतलब मेरे शाहरुख और विजय आएंगे। तो कहने की बात गाइज यहाँ पे ये है कि फैंस का जो सपना है वो पूरा होने वाला है और विजय थलपति और शाहरुख खान एक ही मूवी में फुल रोल में दोस्तों आपको देखने को मिलने वाले हैं। ये कोई हवा हवाई बात नहीं है, कोई मजाक वाली बात नहीं है गाइज, ये आप लोग समझ लो कि लगभग ऑफिशियल है। अब देखते हैं कि गाइज यहाँ पे डंकी रिलीज होने के बाद शाहरुख खान क्या इसका अनाउंसमेंट करते हैं या फिर वो और कोई गाइज प्रोजेक्ट लेके चलेंगे। क्या कुछ है आपका कहना बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।